टीवी शो Yeh Rishta Kya Kehlata Hai ने सबका ध्यान अपनी तरफ खींच लिया है। इस शो को पिछले पंद्रह सालों से सबका प्यार मिल रहा है। फिलहाल शो में लीड स्टार की बात करें तो समृद्धि शुक्ला और शहजादा धामी नजर आ रहे हैं। अभीरा और अरमान की कहानी हाल ही में शुरू हुई और एक्ट्रेस के बीच की केमिस्ट्री दर्शकों को पसंद आई। हालांकि हमने हाल ही में शहजादा को शो से बाहर किए जाने की चौंकाने वाली खबर सुनी है। बॉलीवुड लाइव की रिपोर्ट के मुताबिक शहजादा अब शो का हिस्सा नहीं है। प्रतीक्षा होनमुखे ने रूही का किरदार निभाया था और कुछ समय पहले खबर आई थी कि शहजादे के साथ उनका कॉन्ट्रैक्ट भी खत्म कर दिया गया है। डीकेपी और राजन शाही की ऑफिशियल स्टेटमेंट में कहा गया, प्रोडक्शन हाउस ने हमेशा पॉजिटिव वर्क कल्चर बनाए रखने को अहमियत दी है। हालांकि हाल ही की घटनाओं ने डायरेक्टर्स कट प्रोडक्शन को टीवी शो Yeh Rishta Kya Kehlata Hai के दो कलाकारों अरमान का किरदार निभाने वाले शहजादा धामी और रूही का रोल निभाने वाली प्रतीक्षा होनमुखे को अनऑफिशियल बिहेवियर के चलते शो से बाहर कर दिया गया है। शहजादा को शुरुआत से ही वर्क एथिक्स को अनदेखा करते देखा गया है, क्योंकि वो लगातार नखरे दिखाते थे और क्रू मेंबर्स के साथ दुर्व्यवहार करते थे। मुद्दों को सुलझाने की कोशिश के बावजूद उनके व्यवहार में कोई बदलाव नहीं था। प्रतीक्षा होनमुखे, जो प्रोडक्शन हाउस की ट्रेन की गई एक न्यू कमर थी, कैरेक्टर की ज़रूरत के मुताबिक उम्मीदों पर खरी नहीं उतर रही थी। प्रतीक्षा जो एक न्यू कमर है, वो शहजादा को पसंद करती है, वो भी उनके नक्शे कदम पर चलने लगी। उनका ध्यान भी अपने काम पर नहीं था। उनके व्यवहार से प्रोडक्शन काफ़ी चिढ़ गया था, इसलिए राजन शाही और टीम को ये कदम उठाना पड़ा।